दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे काले चने की फुली फुली खस्ता और स्वादिष्ट मसाला पूड़ियाँ। इसके साथ खाने के लिए आपको किसी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे चटनी, अचार, दही या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने आधे कप चने को रात भर भिगो कर रख दिया था। अब ये फूल चुकी हैं। अब इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और साथ में इसमें डालेंगे एक कटा हुआ कच्चा आलू, एक कटा हुआ प्याज, दो हरी मिर्च, दो छोटा टुकड़ा अदरक और पाँच छह कलियाँ लहसुन की। अब इसे महीन ग्राइंड कर लेंगे। इसे ग्राइंड करते समय हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करके इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को अपने हथेलियों के बीच में इस तरीके से मसल करके डालेंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल, थोड़ा सा कसूरी मेथी, स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा धनिया पत्ती और एक बड़ा चम्मच घी। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब यह मिक्स हो जाए तो इसमें डालेंगे गेहूँ का आटा। अभी मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। आटा हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। हमें इसे गूंथने के लिए जितने आटे की ज़रूरत पड़ेगी हम उतना आटा इसमें डालेंगे और इसे गूंथने के लिए हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। इसे गूंथ कर हमें इस तरीके का एक टाइट डो तैयार कर लेना है। इसे गूंथने में मैंने दो कप गेहूँ के आटे का यूज़ किया है। अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए सेट होने देंगे। 10 मिनट हो चुका है। अब इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। इसे एक बार फिर से मसल कर थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। इसके बाद इस डो में से एक बड़ी सी लोई लेंगे और इसे अपने हथेलियों के बीच में गोल गोल घुमाते हुए एक बड़ा सा पेड़ा बनाएँगे। इसके बाद इसे बेल लेंगे। इसे हमें थोड़े बड़े साइज़ का बेलना है। आप चाहे तो इसे बेलने के लिए इस पर थोड़ा सा आटा लगा सकते हैं, लेकिन यह बिना आटे के भी बड़े ही आसानी से बेला जाता है। इसकी थिकनेस हमें पूड़ी के जैसी रखनी है। अब कोई कटोरी या गिलास लेंगे और इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। इस तरीके से कट करने से सभी पूड़ियाँ एक साइज़ की बनेंगी और बहुत सुंदर दिखेंगी। अब इसके साइड वाला पार्ट हम इस तरीके से निकाल देंगे और इसे दूसरी लोई के साथ फिर से यूज़ कर लेंगे। तो मैंने इस तरीके से कुछ पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इन्हें फ्राई करने के लिए एक पैन में तेल गरम करेंगे और इसमें एक एक करके कुछ पूड़ियाँ डाल देंगे। ये पूड़ियाँ साइज़ में छोटी हैं, इसलिए मैंने चार पूड़ियाँ एक साथ डाल दी हैं। पूड़ियों को डालने के बाद अच्छे से दबाकर इस तरीके से फुला लेंगे। जब ये फूल जाए तो इन्हें मीडियम फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए सेक लेंगे, क्योंकि हमने कच्चे चने का यूज़ किया है। तो अब ये देखिए, इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे। हमारी काले चने की बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और मज़ेदार पूड़ियाँ बनकर रेडी है। ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी और फाइबर से युक्त है। इसे आप सुबह के नाश्ते में या फिर बच्चों के टिफ़िन में पैक करके दे सकते हैं। ये पूड़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.